हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr. saroj chahar और आज का मेरा टॉपिक है electrophoresis. Electrophoresis जो है, शब्द में ही इसका अर्थ है, दो शब्दों से मिलकर बना है ये। इलेक्ट्रो मीन्स इलेक्ट्रिसिटी यानी विद्युत प्रवाह, और फोरेसिस मतलब मूवमेंट, यानी कि यदि कोई मॉलिक्यूल है और उसे किसी सॉल्यूशन में या माध्यम में रखा जाता है और उसमें से यदि इलेक्ट्रिसिटी पास की जाए तो जो मॉलिक्यूल्स हैं, अगर वो चार्ज्ड मॉलिक्यूल्स हैं तो उन चार्ज्ड मॉलिक्यूल्स का मूवमेंट होगा और उस मूवमेंट के द्वारा ही वो जो चार्ज्ड मॉलिक्यूल्स हैं, यदि वो नेगेटिव चार्ज हैं तो वो किस तरफ मूव होंगे, एनोड की तरफ मूव होंगे, और यदि वो पॉजिटिव चार्ज हैं तो वो किस तरफ मूव होंगे, कैथोड की तरफ मूव होंगे। तो इस तरह से चार्ज के अकॉर्डिंग उनका मूवमेंट होना, यही मीनिंग है electrophoresis का। अब हम लेते हैं कि electrophoresis यहाँ बायो में किस काम में ली जा रही है। तो electrophoresis यहाँ टर्म जो है इसे हम कहेंगे it is a technique, it is a technique to separate different DNA fragments, RNA fragments या प्रोटीन्स, और we can say any biomolecules based on their size. यानी यह एक वो तकनीक है जो डीएनए के फ्रेगमेंट्स को, अलग-अलग डीएनए के फ्रेगमेंट्स हैं या आरएनए के फ्रेगमेंट्स हैं या प्रोटीन मॉलिक्यूल्स हैं या कोई भी बायोमोलिक्यूल्स है which is charged, तो उनको उनके बेस के आधार पर उनको पृथक करने की एक तकनीक है। And this separation technique is based on the movement of the charged molecules when exposed in electric field. और ये तकनीक किस पर आधारित है कि इलेक्ट्रिक फील्ड में यदि इस सॉल्यूशन को रखा जाए जिसके अंदर ये बायोमोलिक्यूल्स हैं, तो ये अपने चार्ज के अनुसार उसमें क्या करेंगे, मूव करेंगे। ठीक है, this separation technique is based on the movement of charged molecules when exposed in electric field. यानी चार्ज्ड मॉलिक्यूल्स को जब इलेक्ट्रिक फील्ड में एक्सपोज किया जाता है तो वो चार्ज्ड मॉलिक्यूल मूव होंगे। ठीक है, अब होता है कि चार्ज्ड मॉलिक्यूल्स को मूव करने के लिए किसी माध्यम, सपोर्टिंग मीडियम की ज़रूरत पड़ती है, और अगर ये माध्यम जेल है, अगर ये माध्यम क्या है, जेल है, तो हम इसको कहेंगे जेल electrophoresis. यानी कुल मिलाकर के हमारे सिलेबस के अंदर क्या है, जेल electrophoresis है। तो हम जेल electrophoresis के बारे में जो है यहाँ पर स्टडी करेंगे। ठीक है, अब हम लेते हैं इसको स्टेप बाय स्टेप।
नोट्स के साथ में, ताकि आपको नोट्स भी प्रोवाइड हो सकें और डेफिनेशन भी आप इसमें लिख सकें। यहाँ लेते हैं हम electrophoresis, दो शब्दों से मिलकर बना है, electro and phoresis. Electro means electricity and phoresis means पार ले जाना। किस चीज़ को पार ले जाना है, किसको सेपरेट करना है यहाँ पर? अमीनो एसिड्स हैं, पेप्टाइड्स हैं, प्रोटीन्स हैं, न्यूक्लियोटाइड्स हैं या न्यूक्लिक एसिड्स हैं। तो इन मॉलिक्यूल्स को जिन पर आवेश है, जिन पर क्या है, चार्ज है, ठीक है, तो इन मॉलिक्यूल्स को इलेक्ट्रिसिटी के द्वारा पार ले जाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? Electrophoresis, यानी इनको सेपरेट करना चार्ज के आधार पर, मास के आधार पर, वो क्या कहलाता है? Electrophoresis. तो इन चार्ज मॉलिक्यूल्स के मिश्रण को विद्युत क्षेत्र के प्रभाव में पृथक या अलग करने की एक तकनीक है। क्या बताया था मैंने? It is a technique to separate charged molecules when exposed in electric field. जब इलेक्ट्रिक फील्ड में इनको डाला जाता है तो ये चार्ज्ड मॉलिक्यूल्स मूव होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से इनको सेपरेट करने की जो विधि है वो विधि क्या कहलाती है? Electrophoresis. सामान्यतः जो बायोमोलिक्यूल्स होते हैं उन पर या तो पॉजिटिव चार्ज होगा या नेगेटिव चार्ज होगा, है ना। तो इसके आधार पर पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज होता है उन पर मौजूद, तो इन पर उपस्थित कुल आवेश नेट चार्ज के आधार पर विद्युत क्षेत्र के प्रभाव में ये या तो कैथोड की तरफ गमन करेंगे या एनोड की तरफ गमन करेंगे। जैसे पॉजिटिव चार्ज अगर है तो वो किस तरफ जाएगा? एनोड की तरफ जाएगा। और नेगेटिव चार्ज अगर है तो वो किस तरफ जाएगा? कैथोड की तरफ जाएगा। और जितना ज़्यादा चार्ज होगा उतना जल्दी उसका मूवमेंट होगा, और जितना ज़्यादा मास होगा उतना जल्दी उसका मूवमेंट होगा, ठीक है। सामान्यतः डीएनए और आरएनए के ऊपर कौन सा चार्ज होता है? नेगेटिव चार्ज होता है, क्योंकि डीएनए और आरएनए जो है ये deoxyribonucleic acid and ribonucleic acid, तो इनमें जो फॉस्फेट है, जो क्या है इसमें फॉस्फेट है, न्यूक्लियोटाइड यूनिट है इसकी, तो इसमें जो फॉस्फेट है जो इनको राइबोज शुगर को जोड़ने का काम कर रहा है, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, जो स्केलेटन का काम करता है यहाँ पर, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है। और जो प्रोटीन मॉलिक्यूल्स होते हैं दे मे बी पॉजिटिव और negative charge, it depends on the type of amino acid. Protein molecules positive charge भी हो सकते हैं, नेगेटिव चार्ज भी हो सकता है, ये डिपेंड करता है कि किस प्रकार का अमीनो एसिड उसमें है, ठीक है। अब हम लेते हैं यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड में चार्ज मॉलिक्यूल्स के गमन की दर, यानी रेट ऑफ मूवमेंट किन चीज़ों पर निर्भर करा। इलेक्ट्रिक फील्ड में चार्ज मॉलिक्यूल्स के रेट ऑफ मूवमेंट जो है किस चीज़ पर डिपेंड करता है, चार्ज कितना है और उसका मास कितना है, उसके अनुपात पर निर्भर करता है।
तो यहाँ पर ये फॉर्मूला है एफ इलेक्ट्रिक यानी इलेक्ट्रिक फील्ड। इलेक्ट्रिक फील्ड किस चीज़ पर डिपेंड करा? अभी हमने क्या पढ़ा, चार्ज और मास के ऊपर, ठीक है। तो इस पर दो फोर्स काम कर रहे होते हैं। एक फोर्स वो होता है जो बल फोर्स जो उस माध्यम में मॉलिक्यूल्स को आगे बढ़ाता है। ये दो फोर्स काम कर रहे होते हैं, एक तो है, अ, इलेक्ट्रिकल फील्ड, इलेक्ट्रिकल फोर्स, और दूसरा है frictional force. Electrical force and frictional force. तो इलेक्ट्रिकल फोर्स तो क्या है, वो फोर्स है, वो बल है जो मॉलिक्यूल्स को माध्यम में आगे बढ़ा रहा है। और फ्रिक्शनल फोर्स कौन सा है, वो है जो मॉलिक्यूल्स को रुका, को मूवमेंट में रुकावट पैदा कर रहा है। तो इलेक्ट्रिकल फोर्स बराबर होता है किसके, कितना चार्ज है और कितना स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड है। जितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड होगा उतना मूवमेंट ज़्यादा होगा, और जितना चार्ज ज़्यादा होगा उतना मूवमेंट ज़्यादा होगा, ठीक है। यानी रेट ऑफ मूवमेंट जो है वो किस पर डिपेंड करा, चार्ज और मास पर। और एक दो फोर्स एट अ टाइम काम कर रहे होते हैं। एक तो होता है वो फोर्स जो इनको माध्यम में गति प्रदान कर रहा है, और दूसरा वो फोर्स होता है जो उसको क्या कर रहा है, रुकावट उत्पन्न कर रहा है, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन। तो इलेक्ट्रिकल फोर्स बराबर होता है Q into E, यानी कितना इलेक्ट्रिक फील्ड है और कितना चार्ज उस मॉलिक्यूल पर है। जबकि फ्रिक्शनल फोर्स, घर्षण बल, घर्षण बल क्या है, फ्रिक्शनल फोर्स बराबर होता है V into F के। V यानी velocity, rate of migration of charged molecule, rate of migration of charged molecule, and F क्या है, फ्रिक्शनल कोफिशिएंट। तो ये है फ्रिक्शनल फोर्स जो उसको रुकावट उत्पन्न कर रहा है, ठीक है। तो दो फोर्स काम कर रहे हैं, दोनों के फॉर्मूले हमने ले लिए। Two forces are working, electrical force and frictional force. Electrical force जो है ये तो चार्ज मॉलिक्यूल को आगे बढ़ाएगा, जबकि फ्रिक्शनल फोर्स चार्ज मॉलिक्यूल को आगे बढ़ने से रोकता है। अब होता है क्या, एक स्थिर विद्युत क्षेत्र में, यानी इलेक्ट्रिक फील्ड स्थिर है, स्टेबल काम में ले रहे हैं, ऐसे में चार्ज्ड मॉलिक्यूल्स के ऊपर दोनों जो बल हैं वो एक दूसरे को संतुलित कर लेते हैं। यानी अगर इलेक्ट्रिक फील्ड स्थिर है, उसको चेंज नहीं कर रहे हैं, ऐसे समय में चार्ज्ड मॉलिक्यूल्स पर दोनों बल एक दूसरे को बैलेंस कर लेते हैं, ठीक है। तो इसे हम कह सकते हैं जिससे चार्ज मॉलिक्यूल एक स्थिर वेलोसिटी पर गमन करता है। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड स्थिर है तो चार्ज्ड मॉलिक्यूल्स जो है इस पर दोनों बल का संतुलन हो गया, जिसके कारण से चार्ज्ड मॉलिक्यूल्स एक स्थिर वेलोसिटी पर गमन करते हैं। तो हम लिख सकते हैं उस टाइम पर Q E is equal to V F, यानी जब क्या है दोनों चीज़ें संतुलित हैं। कौन सी चीज़ें?
इलेक्ट्रिकल फोर्स और फ्रिक्शनल फोर्स। तो when electrical force is equal to frictional force, और ये कब होता है? जब स्थिर इलेक्ट्रिक फील्ड है तब। तो friction electrical force is equal to frictional force, ठीक है, बैलेंस कर लेते हैं एक दूसरे को। तो इस समय में v velocity, यहाँ पर हम लें v, जैसे v अगर हमने यहाँ रख लिया तो ये F को इस तरफ लेकर आएंगे, तो वो क्या हो जाएगा formula, V is equal to Q E upon F, यही हो जाएगा फॉर्मूला। तो यही चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है। V यानी rate of migration of charged molecule, rate of migration of charge molecule is equal to, ये क्या है, क्यू ई क्या है, फोर्स ऑफ इलेक्ट्रिक फोर्स जो उसको मूवमेंट दे रहा है, upon F, upon frictional coefficient, ठीक है। तो ये हो जाएगा कब, जब क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड स्थिर है उस समय पर, उस समय पर इलेक्ट्रिक फोर्स बराबर हो जाता है फ्रिक्शनल फोर्स के, दोनों एक दूसरे को बैलेंस करते हैं। तो उस समय पर rate of migration, rate of migration of charged molecule जो है वो फॉर्मूला हो गया क्यू ई अपॉन एफ, ठीक है। अब हम लेते हैं इसमें इलेक्ट्रोफोरिक मोबिलिटी। ये प्रश्न आता है इलेक्ट्रोफोरिक मोबिलिटी का फॉर्मूला क्या है। तो इलेक्ट्रोफोरिक मोबिलिटी होता है rate of movement of charge molecule upon electric field कितना काम में ले रहा है। यही हम कह सकते हैं चार्ज कितना है मॉलिक्यूल्स पर, चार्ज ऑफ मॉलिक्यूल्स अपॉन कितना फ्रिक्शन जो है उस पर लग रहा है। तो ये है इलेक्ट्रोफोरिक मोबिलिटी, ये इसका सिंबल है, electrophoric mobility is equal to V upon E और we can say Q upon F. ये पूछा जाता है एग्जाम में, सीधा फॉर्मूला पूछा जाता है। यदि दो समान द्रव्यमान और आकार, यानी दो सैंपल में दो मॉलिक्यूल्स हैं जिनका मास और शेप एक ही जैसा है, तो अब इसमें जो मूवमेंट है वो किस चीज़ पर डिपेंड करेगा? अब जो मूवमेंट है वो केवल किस चीज़ पर डिपेंड करेगा? चार्ज कितना है उस मॉलिक्यूल के ऊपर, चार्ज कितना है। दो समान द्रव्यमान और आकार, यानी समान मास और समान शेप के अणु एक स्थिर विद्युत क्षेत्र में, विद्युत क्षेत्र स्थिर है, उसमें गति करते हैं। तो ऐसे में अणु जिसका चार्ज अधिक है वो माध्यम में अधिक गति से तेज करेगा, गमन क्या करेगा, तेज करेगा, इलेक्ट्रॉड की तरफ मूव करेगा। तो टोटल हम कह सकते हैं कि rate of migration of charged molecule किस किस चीज़ पर डिपेंड किया, नेट चार्ज कितना है मॉलिक्यूल पर, मॉलिक्यूल की शेप और साइज कैसी है, इलेक्ट्रिक फील्ड की स्ट्रेंथ कितनी काम में ली जा रही है, सपोर्टिंग मीडियम जो है उसकी प्रॉपर्टी कैसी है और टेम्परेचर कितना मेंटेन है। तो इन सब चीज़ों के ऊपर डिपेंड करता है rate of migration of charged molecule, ठीक है। अब हम लेते हैं इंस्ट्रूमेंटेशन, यानी इस, इस प्रक्रिया में कौन सा इंस्ट्रूमेंट काम में लिया जाता है। यहाँ पर हम देखें इंस्ट्रूमेंटेशन का भी अलग से प्रश्न आता है।
एक इलेक्ट्रोफोरिक टैंक होती है और पावर सप्लाई यूनिट है। Electrophoric tank and power supply unit. अब इलेक्ट्रोफोरिक टैंक दो तरह की हो सकती है, या तो ये वर्टिकल हो सकती है या ये हॉरिजॉन्टल हो सकती है। और फिर इस टैंक को पावर सप्लाई यूनिट यानी इलेक्ट्रिक से जो है इसको कनेक्ट किया जाता है। अब इलेक्ट्रोफोरिक टैंक में क्या होता है? इलेक्ट्रोफोरिक टैंक में क्या होता है, एक फ्रेम जैसी संरचना होती है ये, और इस फ्रेम में दो ग्लास प्लेट्स अरेंज की जाती हैं पैरेलल, पैरेलल बीच में स्पेस डाल देंगे। वो स्पेस क्या बनाया है, वो स्पेस वो जगह है जहाँ पर हम जेल electrophoresis पढ़ रहे हैं, तो उसके अंदर क्या है, जेल को भरा जाएगा। यानी दो ग्लास प्लेट ले ली, दो ग्लास प्लेट इस स्टैंड के ऊपर फिक्स कर दी, दोनों में जो है डिस्टेंस है, मतलब जितना हमारा सोल्यूशन है मेन, तो उसके अनुसार हम जेल भरेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये जेल भरा जाएगा, क्या भरा जाएगा यहाँ पर, जेल भरा जाएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर ये बता रखा है, ये यहाँ पर ये ग्लास प्लेट है एक, ये दूसरी है, और इसके अंदर ये यहाँ इस लेवल तक पूरा क्या भरा हुआ है, जेल भरा हुआ है। ये पूरा क्या भरा है, जेल भरा है, ठीक है। अब जेल जो है वो कितने टाइप के हैं, कौन से यूज़ किए जाते हैं, वो हम इसमें आगे पढ़ेंगे। और इसके साथ में एक कॉम्ब, कॉम्ब लाइक स्ट्रक्चर होता है इस तरह से। तो इस कॉम्ब लाइक स्ट्रक्चर में कंघे के जैसी संरचना, इस स्ट्रक्चर को जेल पर, इस स्ट्रक्चर को जेल पर यहाँ पर फिट कर देते हैं थोड़े समय के लिए। फिट करने से क्या हो गया, जो जेल में जो वो कंघे के जो ये इस तरह का पार्ट है ना, इस तरह से इसमें खांच बन जाएंगी, ये वो जगह बन जाएगी जहाँ पर क्या है, ये खाली जगह है, जेल नहीं है। तो ये इसको कहते हैं वेल, इसको क्या कहते हैं, वेल, यानी ये वो जगह है जो खाली रह गई है और इसके अंदर सॉल्यूशन को डाला जाएगा, जिस सॉल्यूशन का सेपरेशन करना है उसको डाला जाएगा। बाकी ये पूरा क्या भरा हुआ है, जेल भरा हुआ है। क्या भरा हुआ है, ये जेल भरा हुआ है, ठीक है। अब इसी में ही क्या करेंगे, बफर सॉल्यूशन भी डालते हैं। बफर सॉल्यूशन, बफर सॉल्यूशन क्या करेगा, मोबिलिटी को इंक्रीज करेगा। कैटलिस्ट यूज़ करते हैं, कैटलिस्ट यानी उत्प्रेरक, तो उत्प्रेरक भी क्या करेगा, रेट ऑफ मूवमेंट को इंक्रीज करेगा। डाई यूज़ करते हैं क्योंकि जो डीएनए या आरएनए है या कभी-कभी प्रोटीन मॉलिक्यूल्स भी हैं, उन पर कोई कलर नहीं है, कलर नहीं है तो वो मूव हो रहा है तो वो हमें दिखाई नहीं देगा, तो उसको दिखाने के लिए, देख लें, विजन के लिए उसमें क्या यूज़ किया जाता है, डाई यूज़ की जाती है, ठीक है। और उसके बाद में इसको कनेक्ट कर दिया जाता है इलेक्ट्रिसिटी से। ये कैथोड पार्ट, एक साइड कैथोड और दूसरी साइड क्या है, एनोड पार्ट है। ये कैथोड पार्ट और एनोड पार्ट, ठीक है।
अब हम लेते हैं यहाँ पर सैंपल में उपस्थित चार्ज्ड मॉलिक्यूल को इलेक्ट्रोफोरिक मोबिलिटी, सैंपल में उपस्थित चार्ज्ड मॉलिक्यूल को इलेक्ट्रोफोरिक मोबिलिटी प्रदान की जाती है, यानी इलेक्ट्रिक सप्लाई देंगे तो इलेक्ट्रोफोरिक मोबिलिटी हो जाएगी उसमें, और इसमें सपोर्टिंग मीडियम काम में लिया जाता है। यदि सपोर्टिंग मीडियम जेल है तो इसको क्या कहेंगे, जेल electrophoresis. जेल एक्चुअली में क्या करता है, एक चलनी जैसी संरचना बना लेता है। जैसे हम चाय छानने वाली छलनी यूज़ करते हैं ना, तो इसमें जो है क्या बना लेता है, ये चलनी के जैसी संरचना बना लेता है। ठीक है, ये चलनी जैसी संरचना बना लेता है। तो अब जितनी बारीक चलनी होगी उतने छोटे मॉलिक्यूल उसमें से पास हो सकेंगे, और जितनी बड़े पोर्स होंगे चलनी के, यानी बड़े मॉलिक्यूल्स भी उसमें से मूव कर सकेंगे। ठीक है, तो जैसे हम किसी चीज़ को छान रहे हैं तो उस चीज़ के अंदर जो जितने बारीक मॉलिक्यूल होंगे वो पहले छनकर आगे आ जाएंगे, और जो जितने बड़े मॉलिक्यूल होंगे उनको उसमें से पार होने में थोड़ा उनके कंपेयर में ज़्यादा टाइम लगेगा। और अगर और भी बड़े हैं, उन छेदों से बड़े हैं, तो वो मूव ही नहीं कर पाएंगे, उन छेदों को पार करने में उनको और अधिक समय लगेगा। तो जेल यहाँ पर किसकी तरह कार्य करता है, एक चलनी की तरह कार्य करता है। जेल electrophoresis में जेल एक मॉलिक्यूलर सीव यानी आणविक चलनी की तरह कार्य करता है। अब जैसा मैंने बताया था हमारे सिलेबस में जेल electrophoresis है, तो हम यहाँ पर लेते हैं दो तरह की जेल जो है वो काम में ली जाती है। एक तो है एग्रोस जेल और दूसरी है पॉलीएक्रिलामाइड जेल। अब एग्जाम में दोनों के बारे में अलग से भी पूछा जा सकता है, nature of agarose gel and nature of polyacrylamide gel, या इनका केमिकल नेचर पूछा जा सकता है। तो पहले हम लेते हैं एग्रोस जेल क्या होता है और इसका केमिकल नेचर कैसा होता है। एग्रोस जेल एक प्राकृतिक कोलाइड है, एक प्राकृतिक क्या है, कोलॉइड, नेचुरल कोलाइड है जो सी वीड से प्राप्त होता है। समुद्री खरपतवार जो है उससे एग्रोस जेल को प्राप्त किया जाता है। केमिकल नेचर कैसा है इसका, एक लीनियर पॉलीसेकेराइड के रूप में उपस्थित है, एक लीनियर पॉलीसेकेराइड है ये। अब पॉलीसेकेराइड है मतलब सैकेराइड की यूनिट्स जुड़ी हुई हैं, तो रिपीटेड यूनिट है। रिपीटेड यूनिट किसकी रिपीटेड यूनिट है, एग्रोबायोस की। किसकी है, एगेरोबायोस। एग्रोबायोस जो है अगार और बायो लिविंग ऐसे शब्द से बना है एगेरोबायोस। तो एग्रोबायोस के रिपीटेड यूनिट से मिलकर बनता है एग्रोस जेल। अब इसमें एग्रोबायोस जो है वो कौन से दो केमिकल से मिलकर बना है, galactose and three six anhydrogalactose, यानी गैलेक्टोस प्लस थ्री सिक्स एनहाइड्रोगैलेक्टोस से बनता है एक एग्रोबायोस।
और एग्रोस जेल में क्या है? Agarobioose plus agarobiose plus agarobiose plus agarobiose plus agarobiose. तो इस तरह से ये क्या है? एक लीनियर पॉलीसेकेराइड है जिसमें रिपीटेड यूनिट है एग्रोबायोस की। एग्रोबायोस में केमिकल है galactose and three six anhydro galactose. Agarose gel जो होती है उसकी जो सांद्रता है, कंसंट्रेशन जो है वो कितने यूज़ की जाती है? वन परसेंट से लेकर के थ्री परसेंट कंसंट्रेशन के बीच में इसको उपयोग में काम में लिया जाता है। अब जिस कंसंट्रेशन में इसको काम में लेते हैं उस पर डिपेंड करता है कि इसकी जो जेल बनती है उसके पोर साइज़ कितना होगा, ठीक है। तो इसकी पोर साइज़ जो है वो बड़ी होती है, तो पोर साइज़ बड़ी होती है तो ऐसे अणु जिनका मॉलिक्यूलर वेट 200 किलो डेल्टॉन से अधिक होता है उसको एग्रोबायोस जेल के द्वारा सेपरेट करने के काम में लिया जाता है। Kilodalton agarose gel is used for the separation of protein as well as nucleic acids, यानी प्रोटीन और न्यूक्लिक एसिड्स दोनों के सेपरेशन में एग्रोस जेल को काम, को सपोर्टिंग मीडियम के रूप में काम में लिया जा सकता है। अब हम लेते हैं, ये एक नेचुरल है जो सीवीड से प्राप्त हो रही है। अब हम लेते हैं पॉली एक्रिलामाइड जेल। अब नाम से ही पता चल रहा है पॉली यानी बहुलक है, किसका? एक्रिलामाइड का, ठीक है। तो ये एक सिंथेटिक जेल है, यानी प्रयोगशाला में बनाया जाता है। इसमें पोर की साइज़ जो है वो बहुत वेरी कर सकती है, यानी पोर की साइज़ के कारण अन्य जेल से बेहतर है। बहुत छोटे-छोटे पोर भी बना सकते हैं और थोड़े बड़े साइज़ के पोर भी बना सकते हैं। ये डिपेंड करता है कितना परसेंटेज पॉलीएक्रिलामाइड जेल को जो है कंसंट्रेशन तैयार किया जा रहा है। अब पॉलीएक्रिलामाइड जेल यानी कि ये क्या है? पॉलीमराइजेशन है। क्या है? पॉलीमराइजेशन है टू मोनोमर्स का। दो मोनोमर मॉलिक्यूल कौन से हैं? Acrylamide, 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 ये ग्रीन कलर के एक्रिलामाइड शो किए हैं। और दो एक्रिलामाइड के बीच में जोड़ने के लिए है क्रॉस लिंक एजेंट। क्या है? Cross link agent. Cross link agent क्या है इसमें? N N dash methyl bis acrylamide. Acrylamide bis यानी बाई, दो एक्रिलामाइड को जोड़ने के लिए काम में लिया जाता है, इसलिए इस केमिकल का नेम क्या है? N N dash methyl bis acrylamide, ठीक है। तो ये क्या है? टू मोनोमर मॉलिक्यूल का पॉलीमराइजेशन है। तो इसमें एक्रिलामाइड है और एक्रिलामाइड के बीच बीच में क्रॉस लिंक एजेंट है। क्रॉस लिंक एजेंट कौन से हैं? N N dash methyl bis acrylamide, ठीक है। अब हम लेते हैं यहाँ पॉली एक्रिलामाइड जेल का नेचर कैसा होता है। हमने पढ़ा कि polyacrylamide gel is much better than, much better than acrysol gel, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये थर्मोस्टेबल है, ट्रांसपेरेंट है, स्ट्रॉन्ग है और केमिकली इनर्ट है। ये ताप स्थायी है, ताप स्थायी, ज़्यादा टेम्परेचर पर भी इसका अपना टेम्परेचर नहीं बढ़-, बढ़ेगा, ठीक है, या कम होगा।
पारदर्शी है, ट्रांसपेरेंट है, तो हम आराम से इसके आर पार जो चीज़ें मूवमेंट हो रही हैं छेदों के द्वारा वो हम देख सकते हैं। मजबूत है, अपेक्षाकृत रासायनिक रूप से निष्क्रिय है। तो thermostable, transparent, strong and chemically inert है, इसीलिए it is much better, it is much better gel, polyacrylamide gel. और इसमें जो है एक्रिलामाइड और बिस एक्रिलामाइड की सांद्रता में परिवर्तन करके पोर की साइज को चेंज किया जा सकता है। एक्रिलामाइड की सांद्रता तीन परसेंट से तीस परसेंट जो है के बीच में परिवर्तन किया जा सकता है। और लेस कंसंट्रेशन इसके काम में ली जाती है जब डीएनए का सेपरेशन करना है, और 10 से 20 परसेंट कंसंट्रेशन इसका उपयोग में लिया जाता है जब एसडीएस जेल electrophoresis यानी कि जो प्रोटीन सेपरेशन के काम में लिया जाता है, तब इसकी जो परसेंट कंसंट्रेशन है वो कितनी काम में लेते हैं, 10 से 20 परसेंट। ठीक है, अब हम लेते हैं यहाँ पर अमोनियम परसल्फेट। अमोनियम परसल्फेट को इसमें कैटलिस्ट के रूप में काम में लेंगे। अब ये प्रश्न भी बीच-बीच में से पूछे जाते हैं कि कैटलिस्ट के रूप में किसको काम में लिया जाता है, डाई के रूप में कौन सा केमिकल काम में लेता है, या प्रतिक्रिया को प्रारंभ करने के लिए कौन सा केमिकल काम में ले रहे हैं, टिमिड का फुल फॉर्म क्या है। ठीक है, ये कई तरह से प्रश्न पूछा जाता है। तो यहाँ पर कैटलिस्ट काम में लिया जाता है अमोनियम परसल्फेट। कैटलिस्ट मतलब उत्प्रेरक, यानी कि जो इस रिएक्शन को फास्ट करेगा और खुद कोई परिवर्तित परिवर्तन उसमें नहीं होगा। टिमिड क्या है, प्रतिक्रिया को प्रारंभ करता है। अगर टिमिड ऐड नहीं करेंगे तो ये प्रतिक्रिया प्रारंभ नहीं होगी। तो टिमिड का फुल फॉर्म क्या है, tetra methyl ethylene diamine. Tetra methyl ethylene, tetra methyl ethylene diamine, tetra methyl ethylene diamine ये प्रतिक्रिया को प्रारंभ करता है। अब हम लेते हैं पॉलीएक्रिलामाइड जेल दो तरीके की होती है, native PAGE and S D S PAGE या डीनेचर्ड पेज। यहाँ पेज मतलब क्या है, PAGE polyacrylamide gel electrophoresis. ठीक है, पॉलीएक्रिलामाइड जेल electrophoresis है पेज। और नेटिव मतलब क्या है, प्राकृतिक रूप में। और एस डी एस पेज मतलब क्या है, यहाँ पर एक डिटर्जेंट काम में लिया जाता है और उस डिटर्जेंट का नाम है एस डी एस। और इस डिटर्जेंट से जो प्रोटीन का जो बेसिक, जो जैसे अगर वो सेकेंडरी या टर्शरी फॉर्म में है या और कोई मॉलिक्यूल उसके साथ में ऐड है तो उसको सेपरेट करके प्रोटीन की सिंगल चेन बना बन जाती है इसमें। ठीक है, तो इसका मतलब प्रोटीन का जो नेचर है वो चेंज हो गया, वो अब प्राइमरी फॉर्म में आ जाएगा। किस फॉर्म में आ जाएगा, प्राइमरी और सिंपल फॉर्म में आ जाएगा जब उसमें डिटर्जेंट यूज़ किया जाता है एस डी एस। इसलिए इसको क्या कहेंगे, एस डी एस पेज या डीनेचर्ड पेज। जबकि ऊपर सेकंड टाइप क्या है, नेटिव यानी प्राकृतिक फॉर्म में। अगर पॉलीएक्रिलामाइड जेल में प्राकृतिक फॉर्म में अगर यूज़ करते हैं, ये जो नोट्स हैं ये सेम नोट्स हैं पर ये इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए हैं, आप इसको स्कैन कर सकते हैं।
ताकि आपको ये नोट्स इंग्लिश में मिल जाएं, ये इस तरह से, ठीक है। ये इंग्लिश में नोट्स हैं, तो आप इसको बीच में स्कैन कर लें। ये यहाँ पर अब हम लेते हैं यहाँ नेटिव पेज। नेटिव पेज यानी नेटिव पेज यानी प्राकृतिक पॉलीएक्रिलामाइड जेल electrophoresis की जो प्रक्रिया है उसमें क्या होता है। इनमें प्रोटीन की प्राकृतिक संरचना बनी रहती है, प्रोटीन की प्राकृतिक संरचना बनी रहती है, यानी पृथक्करण जो है वो मैक्रोमोलिक्यूल्स के चार्ज, साइज और शेप, तीनों चीज़ें आवेश, आकार और आकृति पर आधारित होता है। मॉलिक्यूल्स का जो सेपरेशन है it is based on their charge, size and shape, जो भी नेचुरल है। इस विधि में प्रोटीन का स्ट्रक्चर और प्रोटीन की बायो एक्टिविटी में कोई परिवर्तन नहीं होता है। प्रोटीन की जैविक गतिविधि और प्रोटीन की रचना बरकरार रहती है। तो इसको क्या कहेंगे? नेटिव पेज, ठीक है, नेटिव पेज। दूसरा क्या है? डीनेचर्ड पेज और एसडीएस पेज। एसडीएस एक डिटर्जेंट है, सोडियम डोडिसाइल सल्फेट, इसीलिए इसका नाम क्या है? एसडीएस पेज। और डीनेचर्ड पेज क्यों कहा है इसमें? क्योंकि इसमें प्रोटीन का जो केमिकल नेचर है, अगर वो सेकेंडरी या टर्शरी फॉर्म में है तो वो पहले प्राइमरी फॉर्म में कन्वर्ट होगा, सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है पहले उसको, ठीक है, या कन्वर्ट हो जाता है डिटर्जेंट डालने से, इसलिए इसको क्या कहेंगे? Denatured page. एसडीएस सभी प्रोटीन अणुओं पर कोट कर लेता है, यानी एसडीएस क्या करता है, जैसे ये कोई प्रोटीन है तो सभी के ऊपर यहाँ पर जो है ये नेगेटिव चार्ज इस एसडी, दो प्रोटीन क्या है, पॉलीपेप्टाइड चेन ऑफ अमीनो एसिड। अब सेकेंडरी और टर्शरी है तो उसको सिंपल में कन्वर्ट कर लिया, अब सिंपल में कन्वर्ट कर लिया यानी amino acid plus amino acid plus amino acid plus amino acid, तो प्रत्येक अमीनो एसिड के साथ में एक एसडीएस यानी सोडियम डोडिकाइल सल्फेट जुड़ जाता है। तो इस तरह से ये सभी प्रोटीन अणुओं को क्या कर लेता है, कोट कर लेता है। तो इस कारण से इन प्रोटीन के ऊपर कांस्टेंट चार्ज मास रेशियो बन जाता है। कांस्टेंट चार्ज मास रेशियो, एक स्थिर आवेश द्रव्यमान अनुपात जो है एसडीएस उस प्रोटीन को दे देता है। तो अब जो मूवमेंट है वो केवल किस पर डिपेंड करेगा, मूवमेंट डिपेंड करेगा केवल जो है चार्ज तो अब समान आ जाता है, तो प्रोटीन अपने मॉलिक्यूलर मास के क्रम में, तो अंतर किसका रह गया, मॉलिक्यूलर मास का, यानी अब मास के अनुसार प्रोटीन गति करेगा, क्योंकि चार्ज तो सब पर नेगेटिव हो गया, चार्ज सब पर क्या हो गया, नेगेटिव हो गया। तो अब जो मूवमेंट है वो किस आधार पर होगा, केवल मॉलिक्यूलर मास पर। अब जिसका मास छोटा है वो जल्दी गमन करेगा, जिसका मास बड़ा है उतना ही उसको जो है उसकी रेट ऑफ मूवमेंट जो है वो क्या होगी, स्लो होगी। क्यों, और चार्ज तो सब पर सेम हो गया है एसडीएस के कारण, एसडीएस ने पूरे प्रोटीन अणु को कोट कर लिया है तो वो उसके ऊपर कांस्टेंट चार्ज मास रेशियो बन गया है। तो अंतर केवल किसका बचा, मास का। अब जो मूवमेंट है प्रोटीन का वो डिपेंड करेगा मॉलिक्यूलर मास पर।
अब हम लेते हैं कि हमें उसमें जो वेल बनाए हैं उसके अंदर हमें जो सैंपल डालना है उस सैंपल के साथ साथ में और क्या डालना होता है। सैंपल यानी जिस भी प्रोटीन का सेपरेशन करना है या जिस भी डीएनए के फ्रेगमेंट्स का सेपरेशन करना है या आरएनए के फ्रेगमेंट का सेपरेशन करना है, सैंपल सैंपल में एसडीएस मिक्स करेंगे, बफर मिक्स करेंगे और डाई है ये पी मैक्राप्थेनोल, ठीक है, ये डालेंगे, ये रिड्यूसिंग एजेंट है ये, और पाँच मिनट तक इसको उबालेंगे। पाँच मिनट तक इसको क्या करेंगे, बॉईल करेंगे। बॉईल करने के बाद में इसको जो है, जो वेल बनाई थी कॉम्ब की सहायता से, उन वेल में जो है इसको डालेंगे, ठीक है। सैंपल, सैंपल हो गया, एसडीएस हो गया, बफर हो गया और P mercapto ethanol, P mercapto ethanol जो है ये क्या है, रिड्यूसिंग एजेंट है। यहाँ देखिए P mercapto ethanol works as a reducing agent. तो जो प्रोटीन पर उपस्थित डाइसल्फाइड बॉन्ड्स हैं इनको तोड़ देगा। जैसे ये एक प्रोटीन का पूरा है, तो इसमें क्या है, दो प्रोटीन चेन के बीच में अगर सेकेंडरी टर्शरी है तो इसके बीच में क्या है, सल्फाइड बॉन्ड है। तो ये सल्फाइड बॉन्ड्स जो हैं इनको तोड़ने का काम करेगा पी मरकैप्टो इथेनॉल, ठीक है। और एसडीएस किसकी तरह काम कर रहा है, as a detergent, as a detergent. तो ये पॉलीपेप्टाइड चेन को तोड़, पॉलीपेप्टाइड चेन को तरफ लपे, पूरी पॉलीपेप्टाइड चेन के ऊपर ये चारों तरफ लिपट जाता है। इस तरह से ये द्वितीयक व गैर डाइसल्फाइड, द्वितीयक व गैर डाइसल्फाइड लिंक्ड और तृतीय संरचनाओं को तोड़ देता है और उसको सिंपल प्रोटीन में कन्वर्ट कर देता है। तो हम कह सकते हैं एसडीएस जो है वो प्रोटीन को डीनेचर करके बहु इकाई प्रोटीन को उप इकाई में अलग कर देता है, यानी जो उसकी बेसिक यूनिट है उस यूनिट में उसको कन्वर्ट कर दिया। एसडीएस प्रोटीन की मुख्य श्रृंखला में उपस्थित हर दो अमीनो एसिड्स पर बंधित होकर के श्रृंखला को पूरी लंबाई में क्या दे देता है, नेट नेगेटिव चार्ज प्रदान कर देता है। ट्रेसिंग डाई जो मैंने बताया था कि ट्रांसपेरेंट होता है, तो ट्रांसपेरेंट होता है तो क्या है, उसको व्यू करने में दिक्कत होगी, तो उसके लिए डाई यूज़ करेंगे। तो डाई कौन सी यूज़ की जाती है, ब्रोमोफिनोल ब्लू को तो यहाँ पर बफर के साथ में ब्रोमोफिनोल ब्लू डाई के रूप में काम में लेते हैं, तो बफर में जो है इस ब्रोमोफिनोल ब्लू को डाल देते हैं। सैंपल को लोड कर दिया, इलेक्ट्रिक फील्ड को जेल मीडियम में लगा दिया, सैंपल को लोड कर दिया। लोड करने के बाद में इलेक्ट्रिक फील्ड जो है उसमें जेल मीडियम में लगा दिया। अब negative charge protein SDS complex, protein SDS complex है ना जो सैंपल, वो अब इलेक्ट्रिक फील्ड के प्रभाव से किसकी तरफ मूव करेगा, एनोड की तरफ, क्योंकि इस पर कौन सा चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है, तो ये किसकी तरफ मूव करेगा, एनोड की तरफ। जैसे ही डाई जेल के बॉटम तक आती है, डाई जो है उसका जो मूवमेंट है वो थोड़ा सा फास्ट होता है प्रोटीन मॉलिक्यूल से या डीएनए अगर सैंपल यूज़ कर रहे हैं तो उनसे, तो वो थोड़ा सा फास्ट होता है। तो जैसे ही डाई जेल के बॉटम तक आती है तो विद्युत प्रवाह को बंद कर देते हैं, क्योंकि आप पता है कि डाई आ चुकी है तो उसके जस्ट बाद में क्या है, वो सेपरेटिंग वाले मॉलिक्यूल्स जो हैं वो पहुँचने वाले हैं, तो विद्युत को क्या कर देंगे, उस समय बंद कर देंगे। अब उसके बाद में जेल को ग्लास प्लेट से हटा करके, वो जो ग्लास प्लेट थी ना, बताया था दो ग्लास प्लेट लगाते हैं और उनके बीच में जो स्पेस है उसमें जेल भरा हुआ है, तो ग्लास प्लेट को हटा करके कुछ घंटे तक उचित अभिरंजित विलयन यानी कॉस्मेस ब्रिलियंट ब्लू के साथ उसको मिलाया जाता है, ताकि अच्छी तरह से वो क्या है, स्टेन हो जाए जो प्रोटीन मॉलिक्यूल्स है उसमें। उसके बाद रात भर इसमें डी स्टेनिंग सॉल्यूशन के साथ में रात भर रखा जाता है, केवल वो जेल वाला पार्ट, ठीक है, उसको किसमें रखेंगे, क्योंकि वो छोटे छोटे छेदों में जहाँ तक पहुँचे हैं, जहाँ तक पहुँचे वहाँ पहुँच कर आकर रुक गए ना वहाँ पर, तो अब उसको जो है पहले तो ब्रिलियंट ब्लू के साथ में कुछ घंटों तक रखेंगे, उसके बाद डी स्टेनिंग सॉल्यूशन में रात भर उसको रख लेते हैं। स्टेनिंग सॉल्यूशन जो है अनबाउंड बैकग्राउंड डाई को हटा देता है। डी स्टेनिंग सॉल्यूशन, डी स्टेनिंग जो है वो अनबाउंड बैकग्राउंड डाई को हटा देता है। स्टेन्ड प्रोटीन अब ब्लू बैंड के रूप में साफ साफ दिखाई देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ये बताया है, जैसे दो मान लो प्रोटीन विद टू सब यूनिट्स, दो सब यूनिट है, एक ये सब यूनिट है, एक ये सब यूनिट है, और इस प्रकार का प्रोटीन है, दोनों सब यूनिट डाइसल्फाइड बॉन्ड से जुड़े हुए हैं, डाइसल्फर बॉन्ड से जुड़े हुए हैं। तो इसको हटाने के लिए रिड्यूसिंग एजेंट काम में लेते हैं बीटा मरकैप्टो इथेनॉल, तो जिससे ये बॉन्ड टूट गया बीच में। बॉन्ड टूटने के बाद में अब दो सब यूनिट अलग अलग हो गई। अब इसके अंदर क्या डाला हुआ है, एस डी एस। तो एस डी एस क्या करेगा, इसके ऊपर पूरे के ऊपर जो है प्रत्येक दो अमीनो एसिड के बीच में जो है वो जुड़ जाता है, तो इस तरह से पूरे के ऊपर क्या कर लेगा, ये नेगेटिव चार्ज कर लेगा, ठीक है। अब यहाँ पर ये जैसे आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर जो है वर्टिकल वेल काम में लिए गए हैं। क्या काम में लिए गए हैं, वर्टिकल वेल। ये इसका कंटेनर है, दो ग्लास शीट है, एक यहाँ हो गई, एक यहाँ, यहाँ जेल भरा हुआ है और ये वेल है, ये वेल है, कॉम की सहायता से वेल बना लिए। इसमें सैंपल डाला, ये कैथोड चार्ज है, ये एनोड चार्ज है और ये जेल है, जेल यानी छोटे छोटे छेद हैं इसके अंदर, है ना, बफर डाला हुआ है। अब इसमें सैंपल डाल दिया। अब जब इसमें इलेक्ट्रिक करंट पास करेंगे तो स्मॉल फ्रेगमेंट जल्दी मूव करेंगे, ये मूवमेंट हो रहा है ना, तो जितने छोटे फ्रेगमेंट होंगे वो जल्दी मूव करेंगे और लार्ज फ्रेगमेंट को मूव करने में क्या लगेगा, टाइम लगेगा। मूव करने में क्या लगेगा, टाइम लगेगा। तो जैसे ही यहाँ डाई दिखने लग जाएगी वैसे ही इसका करंट ऑफ कर देते हैं। करंट ऑफ कर देते हैं तो अब इनका मूवमेंट रुक गया, क्योंकि मूवमेंट किस कारण से हो रहा था, करंट के कारण से हो रहा था उन छेदों में से, है ना, तो वो रुक गया। तो वो रुकने के बाद में जो है अब इसको दोनों ये ग्लास प्लेट्स को हटा दिया, बीच में जो जेल है उसको उठाया और उसको उठा करके कुछ घंटों के लिए क्या बताया था उसको, कुछ घंटों के लिए तो उसको किस में डालेंगे, अब उचित अभिरंजक विलयन में डालेंगे कॉस्मेस ब्रिलियंट ब्लू में, ताकि अभी भी वो जेल में से वो जो ब्रिलियंट ब्लू है वो जाएगा और जो प्रोटीन के सब यूनिट्स हैं उनको स्टेन करेगा। उसके बाद उसको रात भर किसमें रखा जाता है? डी स्टेनिंग सॉल्यूशन में। तो अतिरिक्त जो उसमें जेल है, अतिरिक्त जो जेल नहीं, अतिरिक्त जो डाई है वो सारा उसमें से क्या हो जाएगा? साफ हो जाएगा। अब जो डाई है वो केवल किसके ऊपर है? उन प्रोटीन के जो सब यूनिट्स हैं केवल उन पर है। तो उसके आधार पर अब इसकी फिर स्टडी की जाती है। ये यहाँ उसके आधार पर फिर इसकी क्या की जाती है? स्टडी की जाती है। और सेपरेट करने का प्रोसेस है, किसके, किसको सेपरेट कर रहे हैं हम? बायोमोलिक्यूल्स को। किस बेसिस पर? On the basis of their mass, size and charge. ठीक है। और यहाँ एस डी एस वाला जो है इसमें चार्ज समान हो गया, तो केवल बेस क्या रह गया यहाँ पर? साइज रह गया। ठीक है। तो छोटे साइज वाले जल्दी आ जाएंगे, जितना बड़ा साइज उतना उनको मूवमेंट में टाइम लगेगा। तो इस तरह से ये सेपरेशन प्रोसेस जो है वो की जाती है। तो ये पूरा टॉपिक अपना कंप्लीट होता है electrophoresis का। इसमें इंग्लिश मीडियम के नोट्स भी बीच में है और हिंदी मीडियम के नोट्स भी इसमें बीच में है। अब जैसे यहाँ क्या बताना चाहे, यहाँ पर जैसे हमने बताया था ना भाई वर्टिकल या किस तरफ करेंगे, ये जैसे मान लो ये हमारी ग्लास प्लेट है, उसमें जेल है, यहाँ नेगेटिव चार्ज है और यहाँ पॉजिटिव चार्ज है, तो हमें डीएनए का सेपरेशन करना है, डीएनए फ्रेगमेंट्स का सेपरेशन करना है या आरएनए फ्रेगमेंट्स का सेपरेशन करना है। तो डीएनए और आरएनए फ्रेगमेंट्स क्या होते हैं? नेगेटिव चार्ज होते हैं। तो नेगेटिव चार्ज होते हैं तो वेल कहाँ बनाएंगे? नेगेटिव चार्ज की तरफ बनाएंगे, क्योंकि उनका मूवमेंट कहाँ होगा? नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ, इस तरफ। ठीक है। तो इसीलिए जो वेल बनाएंगे वो किस तरफ बनाएंगे? नेगेटिव चार्ज की तरफ, ताकि वो गति कहाँ करे? पॉजिटिव चार्ज की तरफ गति करते हैं, है ना। अगर हम उसका वेल यहाँ बना लेंगे, जितना पास बनाएंगे तो, तो इनको यहाँ तक ही मूवमेंट करना होगा, तो कम दूरी तय करेंगे तो इतना सेपरेशन अच्छी तरह से नहीं हो पाएगा। ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये पूरा टॉपिक मैंने क्लियर किया है आपको, आपके सिलेबस में इतना ही है। और इस आप जो है इसके द्वारा आराम से जो टॉपिक रिलेटेड क्वेश्चंस हैं उनके आंसर आराम से आप दे सकते हो। That's all about the topic. Thank you.